जय श्री राधे कृष्णा। कैसे हैं आप सभी लोग? हम आशा करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ में ढेर सारी सफलता प्राप्त कर रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपकी चैनल spiritual love222 में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो। डियर, आज हम रीडिंग करने वाले हैं, किसी के बारे में आपको जानना है तो उनके बारे में सोच करके, उनका नाम लेकर के एक पाइल चूज़ कर लीजिए, फिर देखिए उनके बारे में, उनके बारे में जानिए। किसी के बारे में सोच करके आपको एक ऑप्शन चूज़ करना है। डियर, अगर आपको लगता है कि ये ऑप्शन आपसे नहीं मैच हो रहा है तो आप पाइल दूसरा भी सुन सकते हैं, लेकिन आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव नहीं होना है। एक से ज़्यादा भी पाइल आप चूज़ कर सकते हैं अलग-अलग लोगों के लिए। अगर आपको लगता है कि किसी और के लिए भी देखना है तो आप उनके लिए भी सोच करके एक ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, और पॉजिटिव रहना है आपको, नेगेटिव नहीं होना है। तो डियर, हमने इसमें ऑप्शन दे रखे हैं, आप एक ऑप्शन चूज़ करिए, फिर अपनी रीडिंग देखिए। जय श्री राधे कृष्णा। आप सभी को प्रेम से राधे राधे। जय श्री राधे कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love222 में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो, आपको ढेर सारी सफलता प्राप्त हो। डियर, जिनके बारे में सोच करके आप ये रीडिंग देख रहे हैं उनके बारे में बताने से पहले हम आपको बता देते हैं बर्थ मंथ, ये आपका भी हो सकता है या जिनके लिए आप देख रही हैं उनका भी हो सकता है। डियर, आपका बर्थ मंथ हो सकता है मई, दिसंबर, अगस्त, अप्रैल, मार्च। डियर, ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है। अब हम आपको बता देते हैं आपके नेम का इनिशियल। आपके नेम का इनिशियल हो सकता है T I G C J L E U D Q K R O V, ये आपके नेम का इनिशियल हो सकता है। डियर, आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी महीने की इकतीस तारीख, छः तारीख, अट्ठाईस तारीख, उनतीस तारीख, इक्कीस तारीख, पच्चीस तारीख, तीन तारीख, अट्ठारह तारीख, सात तारीख, छः तारीख, चौबीस तारीख, पंद्रह तारीख, नौ तारीख। डियर, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। जिनके बारे में सोच करके आप ये रीडिंग देख रहे हैं उन्हें आपसे बहुत अलग वाला कनेक्शन फील होता है। उन्हें ऐसा लगता है कि आप उन्हें हर जन्म में मिले। हो सकता है कि ये आपके ट्विन सोल हो। अगर आप अपनी फैमिली में से किसी के लिए देख रहे हैं, वो बहुत पॉजिटिव हैं आपके साथ, तो डियर उन्हें आपके साथ बहुत अलग कनेक्शन फील होता है। उन्हें ऐसा लगता है कि कोई भी साथ में हो या फिर ना हो, अगर आप साथ में होगे तो किसी भी दर्द से निकल सकते हैं।
उन्हें ऐसा लगता है कि कोई भी दर्द मुझे डुबा नहीं सकता, मार नहीं सकता है। अगर आप उनके साथ हुए तो कभी भी ये डगमगा नहीं सकते। थोड़ा सा रोएंगे, थोड़ी सी तकलीफ़ होगी, लेकिन अपना रास्ता नहीं भटक सकते। डियर, ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव सोचते हैं, बहुत पॉजिटिव मानते हैं और ये आपके साथ कुछ अलग वाला कनेक्शन फील करते हैं। ये फायर साइन के हो सकते हैं। डियर, ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव फील करते हैं और ये बातें आपकी हर किसी से शेयर करते हैं। ये हर किसी से कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी में केवल एक पर्सन है जो मेरे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है, जो मेरे लिए बहुत पॉजिटिव है, मेरे लिए पॉजिटिव सोचता है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव ही करता है। कितनी भी लड़ाई हो जाए लेकिन कभी भी मुझे धोखा देने के बारे में नहीं सोचते हैं। डियर, इनसे बात होती हो आपकी या फिर ना होती हो, लेकिन ये आपके लिए पॉजिटिव सोचते हैं, ये आपके लिए पॉजिटिव बोलते हैं। इन्हें थोड़ी सी जेलसी होती है जब आप इन्हें छोड़ करके किसी और को इम्पोर्टेंस देते हैं, लेकिन वो ऐसी जेलसी नहीं होती है कि बहुत उल्टा सीधा बोलना, गुस्से में आ जाना, कुछ भी कह देना, इस टाइप वाली जेलसी नहीं होती है। लेकिन हाँ, इन्हें ऐसा थोड़ा सा लगता है कि मुझसे ज़्यादा आप किसी को मत चाहो, मुझसे ज़्यादा आप किसी की बातें मत करो, थोड़ा सा इन्हें ऐसा लगता है। डियर, ये आपके पार्टनर भी हो सकते हैं, हो सकते हैं कि अपनी ज़िम्मेदारियों की वजह से आपको कम टाइम दे पाते हों, हो सकता है कि अपनी ज़िम्मेदारियों की वजह से आपसे कम बात करते हों, आपसे ज़्यादा बातें ना होती हों, या फिर ये अभी आपसे दूरियां बना रहे हों। लेकिन डियर, इनकी ज़िंदगी में आपसे पहले कोई नहीं आता। ये आपसे दूर हो सकते हैं लेकिन आत्मा से दूर नहीं हो सकते, आपकी बातों से दूर नहीं हो सकते, आपके केयरिंग नेचर से दूर नहीं हो सकते, आपकी जितनी पॉजिटिव बातें होती हैं इससे दूर नहीं हो सकते। तो डियर, ये आपके बारे में बहुत पॉजिटिव सोचते हैं, बहुत पॉजिटिव फील करते हैं। ये आपके बारे में ज़्यादा किसी से शेयर नहीं करते हैं। जैसे आपकी अपनी बातें होती हैं, आपकी पर्सनल बातें हैं, अगर ये आपसे मिलते हैं या आपके पार्टनर हैं तो भी अपने फ्रेंड लोगों से भी शेयर नहीं करते। जैसे कुछ लोगों की आदत होती है ना कि किसी से बताया या फिर नहीं बताया लेकिन अपने फ्रेंड से शेयर कर देते, तो डियर ये ऐसा किसी के साथ नहीं करते हैं। ये खुद की बातें खुद तक रखते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि मुझसे ज़्यादा प्यार करने वाला आपकी ज़िंदगी में ना आए। ये चाहते हैं कि ये आपको सबसे ज़्यादा प्यार करें, ये आपकी हर एक बात को समझे, ये आपके हर एक वक्त पे आपका साथ दे सके। लेकिन हो सकता है ये अभी ज़्यादा स्टेबल ना हो, या फिर इनकी फैमिली ऐसी हो जो इन्हें ज़्यादा टाइम ना देती हो, ये ज़िम्मेदारियों से ज़्यादा घिरे हुए हों, तो डियर इस वजह से ये मजबूर हो सकते हैं। लेकिन ये चाहते हैं कि हर कदम पे ये आपके साथ हों, ये आपका साथ देना चाहते हैं, हर तरह से साथ देना चाहते हैं। डियर, ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव करना चाहते हैं और हमेशा आपके लिए पॉजिटिव सोचते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि मेरी ज़िंदगी में अगर कोई भी खुशी आती है ना तो सबसे पहले आपसे शेयर करें।
ये आपको बहुत मानते हैं। एक प्यार तो करते हैं लेकिन आपकी कद्र भी बहुत करते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि आपके जैसा इंसान पाना भी बहुत बड़ी बात होती है। तो डियर, ये आप जिसके लिए भी देख रहे हैं, ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव हैं। ये आपका बहुत एहसान मानते हैं। हो सकता है कि इनके बुरे वक्त में आपने इनका साथ दिया हो, तो ये आपका बहुत एहसान मानते हैं। अगर ये किसी मजबूरी, किसी ज़िम्मेदारी की वजह से आपसे बात नहीं कर पा रहे तो उसकी वजह से ये बहुत पछता भी रहे हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि कभी-कभी ज़िंदगी में कुछ मजबूरियाँ ऐसी होती हैं जिससे हम मुँह नहीं मोड़ सकते। तो डियर, ये पछता भी रहे हैं, लेकिन ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव फील करते हैं, बहुत पॉजिटिव सोचते हैं। इनके दिल दिमाग में एक बात चलती है, कभी मिलेंगे तो तुम्हें बताएंगे कि क्या वजह थी वो जो दूर जाना पड़ा था, क्या वजह थी जो तुम्हारे कॉल मैसेज का जवाब नहीं दे रहे थे, क्या वजह थी जो इस तरह से सब कुछ करना पड़ा। हो सकता है कि आपके पार्टनर ने आपका साथ छोड़ा हो, किसी और से शादी कर ली हो, या फिर आपको ऐसा लग रहा हो कि वो इस तरह से बदल क्यों गए। तो डियर, इनकी कोई मजबूरी है जिसके बारे में ये आपको बताना चाहते हैं, जिसके बारे में ये आपसे अपनी सारी बातें शेयर करना चाहते हैं। इन्हें ऐसा लगता था कि पहले आप समझेंगे नहीं, लेकिन इन्हें ऐसा लगता है कि अब आप समझ जाएंगे। अब अगर ये आपको बताएंगे तो आप इसकी बातों को समझेंगे। हो सकता है कि ये आप अपने बच्चों के लिए देख रहे हो, उन्होंने आपके खिलाफ जाकर के कोई एक्शन लिया हो अपने करियर के लिए, अपने पार्टनर के लिए, तो उन्हें ऐसा लगता है कि वो आपसे प्यार कम नहीं करते, लेकिन उनकी मजबूरी थी, उनकी ज़िंदगी का कुछ ऐसा फ़ैसला था, उन्हें लगता था कि ये मेरे लिए सही है। डियर, आपको समझना चाहिए, ये आपसे बात करना चाहते हैं, आप एक बार इनसे बात करने का मौका ज़रूर देना। अगर ये आप अपने बच्चों के लिए रीडिंग देख रहे हैं, अगर उन्होंने आपके खिलाफ जाकर के कोई फ़ैसला लिया है तो ये आपसे बात करना चाहते हैं, लेकिन कुछ बातों को सोच रहे हैं कि किस तरह से ये आपसे बात करें। अगर ये आपके पार्टनर हैं तो भी डियर ये आपकी ज़िंदगी में वापस आएंगे। ये आपको बहुत स्टॉक कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप पे नज़र रख रहे हैं, आपकी जानकारी इनके पास पूरी पहुंचती है। अब वो किस तरह से पहुंचती है ये यही जानते हैं। तो डियर, इन्हें खबर सारी है आपकी, तो ये आपके बारे में सब कुछ जानते हैं, ये आपसे बात करना चाहते हैं और ये पूरी कोशिश कर रहे हैं। ये हो सकता है कि हाल फिलहाल में ही आपको कॉल या मैसेज कर सकते हैं। डियर, ये आपसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं, ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन कुछ मजबूरियां हैं जिसकी वजह से इन्हें दूरियाँ बनानी पड़ी हैं। हो सकता है कि कोई आपका पार्टनर हो, मतलब फ्रेंड हो, जिसके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हो कि वो इस तरह से बदला क्यों, वो ऐसा क्यों कर रहा है, वो ऐसा क्यों हो रहा है। तो डियर, इनकी एक मजबूरी है जिसकी वजह से इन्हें ऐसा करना पड़ रहा है, लेकिन इन्हें ऐसा लगता है कि आप इन्हें समझेंगे, इन्हें ये उम्मीद है आपसे। इन्हें ऐसा लगता है कि अगर ये आपको बताएंगे तो आप इन्हें समझेंगे।
इन्हें ये हर किसी से कहते हैं कि वो इंसान मुझे इतना समझता है, वो इंसान इतना समझदार है कि अगर उसे बाद में सारी बातें शेयर की ना तो वो समझेगा, मेल हो या फीमेल हो। डियर, इन्हें आपसे उम्मीद है कि आप इन्हें समझेंगे। अगर इन्होंने किसी बात को लेकर के आप पे गुस्सा किया है तो भी इन्हें ऐसा लगता है कि बाद में सारी बातें शेयर करने से आप समझ जाएंगे, आप इन्हें माफ़ कर देंगे। ये आपके फ्रेंड भी हो सकते हैं, ये आपके पार्टनर भी हो सकते हैं, या फिर ये आपके रिलेटिव भी हो सकते हैं। अगर इन्होंने कोई गलती की है, आप उनके लिए रीडिंग देख रहे हैं तो ये बहुत पछता रहे हैं, ये माफ़ी मांगना चाहते हैं, लेकिन इनकी बहुत बड़ी कोई मजबूरी थी जिसकी वजह से इन्होंने ये सारी चीज़ें की हैं। लेकिन ये आपके साथ बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन फील करते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि ज़िंदगी में बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग आ सकते हैं, लेकिन जो तुम्हारे साथ है वो किसी और के साथ हो नहीं सकता। तुम्हारी यादें, तुम्हारी जगह, तुम्हारी कमी कोई पूरी नहीं कर सकता। तो डियर, इन्हें ऐसा लगता है, इन्हें ऐसा लगता है कि लोग ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं लेकिन कमी किसी की पूरी नहीं कर सकते। तो डियर, आप इनकी ज़िंदगी में एक कमी की तरह हैं जिसे सिर्फ आप ही पूरी कर सकते हैं। अगर इनकी ज़रूरतें होती तो कोई और भी पूरा कर देता, लेकिन आपके साथ इनका बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है जिसे कोई भी पूरा नहीं कर पा रहा है। किसी से भी ये बड़ी-बड़ी बातें कर लेते हैं, अच्छा बहुत ज़्यादा बात कर लेते हैं, टाइम पास कर लेते हैं, सब कुछ अच्छा चल रहा है, लेकिन जो आपके साथ फील करते हैं वो किसी और के साथ फील नहीं कर पा रहे हैं। जो आपकी यादें हैं वो कोई और भर नहीं पा रहा है। तो डियर, ये आपके लिए कुछ अलग फील करते हैं। इनका आपका बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन हो सकता है। हो सकता है डियर कि आप भी इनकी यादों में रो रहे हो, इनकी यादों में आप रो रहे हो, आप भी इनकी बातों से दूर नहीं जा पा रहे हो। आपको ऐसा लगता है कि इतने सारे लोग हैं, ज़िंदगी कितने सालों में बदल गई है, सब कुछ अलग हो रहा है, पूरी कोशिश कर रहे हैं खुद को बदलने की, लेकिन उसकी यादों से दूर नहीं जा पा रहे हैं। आपको इनके सपने भी बहुत आते होंगे, आप उठ उठ करके रातों में इनको याद करके रोते भी होंगे। डियर, कुछ ऐसा ही हाल इनका भी है। ये आपकी ज़िंदगी में वापस ज़रूर आएंगे। जिसके लिए भी आप रीडिंग देख रहे हैं, अगर ये रूठ कर चले गए हैं, बात नहीं कर रहे हैं, तो ये खुद अपनी तरफ से आपकी ज़िंदगी में वापस आएंगे। ये अपनी ज़िंदगी आपको मानते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि आपसे बात हो या ना हो, लेकिन ये जो लड़ाई होकर के बातें ख़त्म होती ना, ये नहीं ख़त्म होनी चाहिए। ये आपसे बिना लड़ाई बिना झगड़े के एक दिन बात किए, दो दिन बात किए बिना रह सकते सुकून से, लेकिन लड़ाई झगड़े हो जाने के बाद इनके दिन नहीं कटते हैं। ये जितने भी पल काट रहे हैं, जितने भी दिन काट रहे हैं, रो करके काट रहे हैं, बेचैनी भरे दिन हैं इनके, तो इन्हें कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। ये एक होता है कि जैसे सब कुछ बहुत अच्छा है, बिज़ी हैं तो बात नहीं कर पा रहे, लेकिन इन्हें ऐसा लग रहा है कि जैसे लड़ाई झगड़े हो गए हैं, ऐसे बात नहीं कर पा रहे। तो डियर, इनके अच्छे दिन गुजर नहीं रहे हैं, ये बहुत जल्दी आपकी ज़िंदगी में वापस आएंगे। एक बार आपसे माफ़ी ज़रूर मांगेंगे अपनी गलतियों के लिए।
तो डियर, इनके दिल में आपके लिए बहुत पॉजिटिव चल रहा है, माफ़ी मांगने का चल रहा है, जो भी गलतफहमी है उसे ख़त्म करने का चल रहा है। ये आपकी ज़िंदगी में वापस आना चाहते हैं। तो आप देख लीजिएगा कि आपको क्या करना है, लेकिन आप वही करना जो आपके लिए बहुत पॉजिटिव हो। और अपना ख्याल तो ज़रूर रखना, सबसे पहले अपना ख्याल रखना, फिर अपने अपनों का ख्याल रखना और बहुत पॉजिटिव रहना। डियर, मेडिटेशन ज़रूर करना। लोग क्या कहते हैं, लोगों के बारे में कभी मत सोचना, क्योंकि ये तो मरने के बाद भी कहते हैं। हम्म, तो डियर, आप सिर्फ पॉजिटिव सोचना। अगर डियर आप इस चैनल पर नए हैं, आपका दिल कहता है, आपकी आत्मा कहती है, तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। आप सभी को प्रेम से राधे राधे, जय श्री राधे कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love222 में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो। डियर, आपको ढेर सारी सफलता प्राप्त हो। पहले हम आपको बता देते हैं आपका बर्थ मंथ। आपका बर्थ मंथ हो सकता है सितंबर, अक्टूबर, जुलाई, फरवरी, जून, दिसंबर। डियर, ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है या फिर जिनके लिए आप देख रहे हैं ये उनका भी हो सकता है। अब हम बता देते हैं आपके नेम का इनिशियल। आपके नेम का इनिशियल हो सकता है O S A B U D E G R W N V C I. ये आपके नेम का इनिशियल हो सकता है। डियर, अब हम आपको बता देते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ। आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी महीने की पाँच तारीख, बीस तारीख, दो तारीख, ग्यारह तारीख, सोलह तारीख, छः तारीख, अट्ठाईस तारीख, इकतीस तारीख, पच्चीस तारीख, चौबीस तारीख, अट्ठारह तारीख, सात तारीख। डियर, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। इसमें बहुत स्ट्रॉन्ग साइन जो है वो है air sign, earth sign. Dear, जिनके बारे में सोच करके आप ये रीडिंग देख रहे हैं, ये बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि आप किसी ऐसे इंसान के लिए देख रहे हैं जिससे आप बहुत प्यार करते हैं, जिससे आप बहुत प्यार करते हैं। हो सकता है कि इनकी शादी हो गई हो या फिर आपकी शादी हो गई हो। आपको लगता है कि क्या ये अभी भी आपके होंगे, क्या ये अभी भी आपके लिए कुछ पॉजिटिव सोचते हैं?
हो सकता है कि आपकी शादी हो गई हो, इनकी शादी ना हुई हो, आपकी इनसे बात होती हो, तो इनके लिए रिश्ते आ रहे हों, तो ये सोचते हैं, इनके मन में चलता है कि अपने रिश्ते पे ध्यान दूँ, उसे ईमानदारी से निभाऊँ, या फिर तुम्हारे साथ जैसे सब कुछ चल रहा है ऐसे ही चले। बहुत ज़्यादा ये कन्फ्यूज़न वाली ज़िंदगी में है, इन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा। हो सकता है कि आपकी शादी हो गई हो, उसके बाद ही आपको मिले हों, इनकी भी शादी हो गई हो, तो आपको लगता है कि क्या ये कभी आपको अपनाएंगे? अगर आप इनके लिए एक्शन ले लेते हैं, ये आपको कभी अपनाएंगे? क्या आपकी फैमिली को अगर पता चल गया या फिर इनकी फैमिली को पता चल गया आपके रिश्ते के बारे में, तो ये आपको अपनाएंगे? ये आपको लोगों के सामने जलील होने देंगे या फिर एक्सेप्ट कर लेंगे? आपके दिल में सारी बातें आती हैं। आपको लगता है कि इस रिश्ते को यहीं ख़त्म कर दें, धीरे-धीरे अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर लें, इस रिश्ते से मूव ऑन कर लें, या फिर इस रिश्ते को चलने दें। एक होता है ना कि अगर कभी किसी ने कुछ गलत कहा तो ये मेरा साथ देंगे। डियर, ये अभी बहुत कन्फ्यूज़न वाली स्थिति में है। इनकी एनर्जी इस तरह की है कि ये आपसे प्यार बहुत करते हैं। एक इंसान होता है जो कहता है कि मुझे तुमसे भी प्यार है, उनसे भी प्यार है, क्या करूं? डियर, इन्हें आपसे प्यार है और जिसके साथ ये रिश्ते में है, जिससे इनकी शादी हुई है, हो सकता है कि हो गई है या फिर होने वाली है, या फिर आपकी शादी हो गई हो, अभी इनकी शादी ना हुई हो, तो डियर ये आपको खोने नहीं देना चाहते हैं। ये आपसे बात करना चाहते हैं हमेशा। जैसा आपका रिश्ता है, अगर इस तरह से चलता रहा तो ये आपके साथ पूरी ज़िंदगी रिश्ते में रहेंगे। लेकिन अगर कभी फैमिली को पता चल गया या फिर इन्हें आपको मजबूरी में अपनाना ही पड़ा, इनके पास अगर दो ऑप्शन हुए, या फिर आपको पूरी तरह से छोड़ देने का या फिर अपने रिश्ते को ख़त्म कर देने का जिससे इनकी शादी हुई है, तो डियर ये आपको छोड़ देंगे। ऐसा नहीं है कि आपको छोड़कर ये खुश रहेंगे, लेकिन मजबूरी में ही सही ये आपको वहाँ पे अकेला छोड़ देंगे। ये आपके साथ नहीं रह सकते, ये आपका साथ नहीं दे सकते। ये आपके साथ सुकून महसूस करते हैं, लेकिन सामाजिक तौर से आपके साथ नहीं रह सकते। ये पूरी तरह से आपके साथ एक मैरिड लाइफ नहीं जीना चाहते हैं कि कोई डर ना हो, आप इनके साथ हो, आप इनके पास हो, इस तरह वाली ज़िंदगी नहीं जीना चाहते हैं।
इन्हें आपके साथ सुकून है, बहुत अच्छा महसूस होता है। कितनी भी लड़ाई झगड़े हो जाएं लेकिन पाँच मिनट भी बात करके आपसे बहुत अच्छा महसूस होता है। इन्हें ऐसा लगता है जो आपके साथ लड़ाई झगड़े होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, पाँच मिनट की सिर्फ प्यारी सी बातें याद रह जाती हैं। हो सकता है कि इनकी शादी ना हुई हो, आपकी भी शादी ना हुई हो, आप अपने पार्टनर के लिए देख रहे हो तो डियर ये आपसे बात करते हैं, इन्हें बहुत अच्छा महसूस होता है। हो सकता है कि आप इनसे शादी की बात करते हो या फिर आप इनसे शादी की बात करते हो, ये आपसे करते हों, आप भी बोलते हो कि फैमिली नहीं मानेगी या फिर इनकी फैमिली नहीं मानेगी, लेकिन डियर ये मजबूरी में आपसे दूर हो सकते हैं, क्योंकि ये अपनी फैमिली के ख़िलाफ़ नहीं जा सकते, समाज के ख़िलाफ़ नहीं जा सकते, अपने लिए कुछ कर नहीं सकते, अपने लिए एक्शन नहीं ले सकते। चोरी छिपे ये बहुत कुछ कर सकते हैं अपने लिए, अपनी खुशियों को ये चोरी चोरी जैसे होता है ना कि किसी को पता ना चले, जी सकते हैं अपनी खुशियों को, अपनी लाइफ में बहुत ढेर सारी खुशियाँ भर सकते हैं, लेकिन एक्शन लेकर के, किसी से लड़ झगड़ के ये कभी अपने लिए कुछ नहीं करेंगे। कितना भी सुकून मिलता हो, आपको लगेगा कि इन्हें बहुत सुकून मिलता है, सब कुछ है, अगर सबको ओपन हो ही गया है, पता हो गया है, तो ये खुल करके आपका साथ क्यों नहीं देते? डियर ये खुल करके आपका साथ नहीं देंगे, कभी आपके लिए लड़ाई नहीं लड़ेंगे, ये पीछे हट जाएंगे, आप अकेले रह जाएंगे। तो कभी भी आप इतनी कोशिश मत करिए, इतनी उम्मीदें मत करिए कि ये आपको सामाजिक तौर से अपनाएं। अगर आपने इस तरह की बातें की तो ये आपको छोड़ देंगे, ये आपसे दूरियां बना लेंगे, ये आपसे चोरी वाला रिश्ता रख सकते हैं, छुप छुप के मिलने वाला रिश्ता रख सकते हैं, बात कर सकते हैं। इन्हें अटैचमेंट है आपसे बहुत ज़्यादा, इन्हें बहुत सुकून मिलता है आपसे बात करके। इनकी ऐसी एनर्जी है कि ऐसा नहीं है कि एक टाइम पास वाला प्यार है, नहीं, टाइम पास वाला नहीं है यहाँ पे, ये पॉजिटिव कनेक्शन है, लेकिन एक्शन लेने की हिम्मत नहीं है। आप ये बोल सकते हैं कि आपके लिए एक्शन लेने की हिम्मत नहीं है इन्हें, आपके लिए नहीं, ये अपनी खुशियों के लिए भी एक्शन नहीं ले सकते हैं, इनमें इतनी हिम्मत नहीं है। तो डियर आप इनसे ज़्यादा उम्मीदें मत लगाइएगा, जितना आपका रिश्ता चल रहा है इतने में आप खुश रहने की कोशिश करिए, क्योंकि अगर ज़्यादा बढ़ाएंगे तो फैमिली तक बात जाएगी, फिर आपको बहुत तकलीफ़ होगी। और आप ऐसे हैं कि आप इनकी आदत बन चुके हैं, ये आपकी आदत बन चुके हैं। जैसे आपको लगता है कि इनसे आपकी बात हो, कभी-कभी ऐसा होता होगा ये इतना डरते होंगे अपनी फैमिली से कि आपसे बात भी नहीं करते होंगे। तो डियर इन्हें बहुत डर रहता है, बहुत डरते हैं ये, ये इस वजह से ये अपने लिए एक्शन नहीं ले सकते। लेकिन अगर आप इन्हें इग्नोर करेंगे, आप इनसे बात करने की कोशिश करेंगे, आप इनसे कहेंगे, ठीक है, फिर आप अपनी फैमिली के साथ खुश रहिए। इस रिश्ते को ख़त्म करते हैं तो डियर ये कुछ दिन तक आपको टाइम देंगे, आपसे बात करेंगे, लेकिन आप ये मत समझना कि कभी आप गुस्सा हो जाएंगे, लड़ाई झगड़ा करेंगे तो ये आपके लिए एक्शन लेंगे, तो ये आपको छोड़ना ही बेहतर समझेंगे। अगर आपने इनसे कभी बोला गुस्से में कि इस रिश्ते को ख़त्म कर दो या फिर इस रिश्ते को कोई नाम दे दो, तो डियर ये इस रिश्ते को ख़त्म करना बेहतर समझेंगे। ये आपसे प्यार करते हैं, इन्हें सोल कनेक्शन महसूस होता है आपके साथ, ये आत्मिक रूप से आपसे जुड़े हुए हैं, लेकिन डियर सामाजिक रूप से आपके कभी नहीं हो सकते हैं। तो ज़्यादा उम्मीदें मत करिएगा, वरना जो रिश्ता आपका है ये भी ख़त्म हो जाएगा और आपको बहुत तकलीफ़ होगी। और डियर कभी किसी का घर बर्बाद करके अपना घर नहीं बनाया जाता है, इस बात का याद रखना। ज़िंदगी में तकलीफ़ें बहुत मिलती हैं, इस पर जो भी करेंगे वो अच्छा करेंगे, बनाने वाले बाद में भी मिल जाते हैं, बाद में भी कुछ ऐसा हो जाता है जो उनके रिश्ते में बहुत अच्छा होता है। लेकिन डियर आप अपनी तरफ से ज़्यादा कोशिश मत करिएगा, जितना चल रहा है आप उतना चलाइए और ईश्वर के भरोसे सब कुछ छोड़ दीजिए। जैसा भी ईश्वर करेंगे सब कुछ बहुत अच्छा होगा। अगर हम ईश्वर के लिए टाइम निकालते हैं, ईश्वर के लिए कुछ अच्छा करते हैं, ईश्वर पे भरोसा करते हैं ना, तो ईश्वर ज़िंदगी से बुरा टाइम, बुरा वक्त सब कुछ निकाल देते हैं। तो इसीलिए आप पॉजिटिव रहिए, जितना आपकी ज़िंदगी में है उतने में खुश रहने की कोशिश करिए और सक्सेस होने की बहुत कोशिश करिए। खुद पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। अगर आप खुद पे ध्यान देंगे तो हर कोई आप पे ध्यान देगा, अगर आप दूसरों पे ध्यान देंगे तो लोग किसी और पे ध्यान देंगे। हम तुम पे मरते हैं, तुम किसी और पे मरते हो, वो किसी और पे मरते हैं, फिर यही वाला सीन ज़िंदगी में चलता रहेगा। तो इसलिए आप खुद पे मरिए, खुद से प्यार करिए ताकि लोग, लोग भी आपसे प्यार करें। आप अपने बारे में ज़्यादा सोचिए, अपने पे ध्यान दीजिए। आप अपने पे ध्यान नहीं देते। अगर आपको कोई चीज़ पसंद होती है तो आप उसे नहीं लेते कि कोई बात नहीं, छोड़ो हटाओ, बाद में ले लेंगे। लेकिन अगर वो किसी और को पसंद आ गई, आपके पार्टनर को पसंद आ गई या फिर किसी और को पसंद आ गई, फैमिली में पसंद आ गई, तो अपना जो पॉकेट मनी है, अपनी जो बचाई हुई सेविंग है वो भी ख़त्म कर देंगे। ठीक है हटाओ, इन्हें ये पसंद है इसे ये लेके दे देते पहले। तो अपने लिए भी कुछ ऐसा ही किया करें, अपने लिए भी इतना मत सोचा करें। अगर आप खुद को खुश रखेंगे तो ज़िंदगी में और ज़्यादा अच्छा होगा। तो इसीलिए पहले खुद को खुश रखने की कोशिश करिए ताकि आपकी ज़िंदगी में सब कुछ बहुत अच्छा हो, क्योंकि आप अपने लिए ज़्यादा नहीं जीते हैं, सिर्फ ज़रूरतें पूरी करते हैं। कभी-कभी इच्छाएं भी पूरी कर लिया करिए। ऐसा नहीं है कि आप सक्षम नहीं हैं अपनी इच्छाएं पूरी करने में, क्योंकि आप एक, आपकी जो इच्छाएं हैं ना वो बहुत छोटी-छोटी हैं। तो अपनी इच्छाएं भी पूरी किया करिए ताकि आप खुश रहें, अपने लिए भी अच्छा सोचें और हमेशा अपने लिए पॉजिटिव सोचिए, मेडिटेशन करिए और अपना ख्याल रखिए और अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल मत सोचिए, सोचने का काम लोगों का है, लोगों को करने दीजिए। आप तो सिर्फ मेडिटेशन करिए और पॉजिटिव रहिए। अगर डियर आप इस चैनल पे नए हैं, आपका दिल कहता है, आपकी आत्मा कहती है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। आपको प्रेम से राधे राधे। जय श्री राधे कृष्णा। ऑप्शन नंबर थ्री, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love222 में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो। डियर, पहले हम आपको बता देते हैं आपका बर्थ मंथ। आपका बर्थ मंथ हो सकता है सितंबर, मई, अगस्त, मार्च, जुलाई, जनवरी। डियर, ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है। अब हम आपको बता देते हैं आपके नेम का इनिशियल। आपके नेम का इनिशियल हो सकता है B R U S T M H U L I P K O Q C. ये आपके नेम का इनिशियल हो सकता है। डियर, अब हम आपको बता देते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ। आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी महीने की दो तारीख, छः तारीख, बारह तारीख, इकतीस तारीख, आठ तारीख, चौबीस तारीख, सोलह तारीख, उन्नीस तारीख, पच्चीस तारीख, अट्ठाईस तारीख, इकतीस तारीख। डियर, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। इसमें बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है, water sign, earth sign, fire sign भी है। डियर, जिनके बारे में सोच करके आप ये रीडिंग देख रहे हैं, ये आपके क्रश हो सकते हैं। ये धीरे धीरे आपकी ज़िंदगी में आना चाहते हैं। ये ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करना चाहते हैं, ज़्यादा मतलब टेंशन नहीं लेना चाहते हैं। ज़िंदगी में सब कुछ बहुत आराम से हर एक पल जीना चाहते हैं। ये हो सकता है अभी आपके दोस्त हो या फिर आपके रिलेटिव हो, जिससे आप भी अपने दिल की बात नहीं कह रहे हैं। आप भी सोच रहे हैं ईश्वर जो करेंगे वो अच्छा करेंगे। आपने अपनी सारी बातें ईश्वर पे छोड़ दी हैं। अगर ये ज़िंदगी में आ गए, इन्होंने अपने दिल की बात बोली तो अच्छा, अगर नहीं बोली तो भी अच्छा। आपने सोचा है ईश्वर जिसे भी आपकी ज़िंदगी में भेजेंगे वो आपके लिए बहुत पॉजिटिव होगा। आप अपनी तरफ से भी एक्शन नहीं ले रहे हो और ये है कि थोड़ा टाइम लगा रहे हो। ये आपकी ज़िंदगी में आना चाहते हैं लेकिन अभी नहीं, थोड़ा सा टाइम लेकर के। इन्हें ऐसा लगता है कि अभी और ज़्यादा स्टेबल हो जाए, या फिर हो सकता है कि अभी ये किसी जॉब की तैयारी कर रहे हो तो उसे सब कुछ करके, सब कुछ सेटल हो करके फिर ये आपकी ज़िंदगी में आना चाहते हैं। डियर, ये आपके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी रखते हैं कि ये आपके साथ अपने रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहते हैं। ये आपसे शादी करना चाहते हैं।
लेकिन इन्हें ऐसा लगता है कि अगर स्टेबल नहीं हुए, ज़िंदगी में कुछ अच्छा नहीं हुआ, तो शायद आप भी इन्हें मना कर दोगे। इन्हें ऐसा लगता है कि पहले बहुत स्टेबल हो जाते, सब कुछ बहुत अच्छा होगा, तो आपसे अपने दिल की बात बोलेंगे। ऐसा नहीं कि सिर्फ घूमने फिरने डेट के लिए, नहीं, ये शादी के लिए आपसे डायरेक्टली बात करेंगे। डियर, ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव सोचते हैं, ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव फील करते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो किसी ऐसे इंसान के लिए रीडिंग देख रहे हैं जो अभी हाल फिलहाल में ही आपकी ज़िंदगी में आए होंगे, सोशल मीडिया से आए होंगे, ये कहीं आपको जॉब आप करते हो वहाँ आपको मिले होंगे, तो ये आपसे अपने दिल की बात बोल रहे होंगे या फिर ऐसा दिखा रहे होंगे कि ये आपको पसंद करते हैं। तो आपको लगता है कि क्या ये आपके लिए अच्छी फीलिंग्स रखते हैं? नहीं, ये आपके लिए अच्छी फीलिंग्स नहीं रखते हैं। ये ऐसा सोचते हैं कि आप इनकी ज़िंदगी में रहें, ये आपके साथ एक टाइम पास वाला फील करते हैं। आपको लगता है कि सब आपको पसंद करते हैं, आपसे प्यार करते हैं, लेकिन डियर ये टाइम पास वाली फीलिंग्स है। इनके बारे में आपको पॉजिटिव वाइब नहीं आती होगी। आपको कभी-कभी लगता होगा कि ऐसा नहीं हो सकता, ये सब प्यार का ड्रामा कर रहे हैं। हो सकता है कि इनकी शादी भी हो गई हो, ये अपने पार्टनर की बुराई करते हों, बुरा भला बोलते हों, ये बहुत पछताने वाली ज़िंदगी दिखाते हो आपको, लेकिन ऐसा नहीं है। बाद में उधर सब कुछ अच्छा हो जाएगा, क्योंकि जब ज़िंदगी में किसी और के साथ बढ़ना होता है ना, तो पहले वाले की बुराई ही करनी पड़ती है। क्योंकि अगर अच्छा बोलोगे तो फिर इंसान कहेगा जब सब कुछ अच्छा है तो उधर पॉजिटिव नहीं हो आप, उधर अपने रिश्ते में आप सच्चाई से रिश्ता नहीं निभा रहे हो तो दूसरे की तरफ कैसे आप निभा सकते हो, फिर ऐसी बातें हो जाती हैं। तो डियर, ये आपके साथ टाइम पास करना चाहते हैं, इसलिए अभी उधर बुरा भला बोल रहे हैं, उस रिश्ते को नेगेटिव दिखा रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। ये धीरे-धीरे आपके लिए बहुत अच्छा कर रहे होंगे, आपकी मदद करते होंगे, आपसे पूछते होंगे, आपसे रोज़ बात करने की कोशिश करते होंगे। तो डियर, इनकी टाइम पास वाली फीलिंग्स हैं। अगर आप इनके साथ रिश्ते में आगे बढ़ जाते हैं तो आप बहुत पछताएंगे। ये कोई भी हो सकता है, हाल फिलहाल में आपको आए होंगे आपकी ज़िंदगी में, आपको लगता है कि इस पे भरोसा तो नहीं है, लेकिन बातें इस तरह की करते हैं तो फिर लगता है कि क्या करूँ, भरोसा करूँ या फिर ना करूँ। डियर, ये सिर्फ बातें नहीं कर रहे, आपके लिए कुछ कर भी सकते हैं, जो चीज़ें आपको पसंद होंगी ये वैसा भी कर सकते हैं। तो डियर, आप इन पे भरोसा अभी हाल फिलहाल में जल्दबाजी मत करना, थोड़ा सा टाइम लगाना, क्योंकि ज़िंदगी इतनी सस्ती नहीं है कि कोई ऐवी ज़िंदगी में आया और बस उसकी बातों पे यकीन कर लिया। तो थोड़ा सा इंतज़ार करिए अभी आप।
हो सकता है कि आपकी ज़िंदगी में भी बहुत तकलीफ़ें हों, आपको लगता है कि एक ऐसे साथी की मुझे ज़रूरत है, लेकिन कभी-कभी हम एक अच्छे साथी की तलाश में, एक अच्छे दोस्त की तलाश में ना और ज़्यादा तकलीफ़ें ले लेते हैं और ज़्यादा दुख मिलने लगते हैं। तो अभी आपको हाल फिलहाल में ऐसे इंसान की ज़रूरत तो होगी जो आपकी मदद करे, जिससे आप बात कर सकें, जिससे आप कुछ पूछ सकें, लेकिन उससे ज़्यादा आप तकलीफ़ें पा सकते हैं। तो थोड़ा सा समझदारी से ज़िंदगी में आगे बढ़िएगा तो आपको ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होगी। अच्छा, कुछ लोग हैं जिनके ये पार्टनर हो सकते हैं, जिनके बारे में सोच करके आप ये रीडिंग देख रहे होंगे कि उनकी क्या फीलिंग्स है आपके लिए। उनकी फीलिंग्स ऐसी है कि वो एक ऐसे इंसान हैं जिन्हें आपकी फीलिंग की कद्र नहीं है, जिन्हें आपसे मतलब ज़्यादा नहीं है, उन्हें अपने मतलब से मतलब है। अगर उन्हें आपसे दूरी बनानी होगी तो आप रो रहे हैं, मर रहे हैं, मर जाओ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपको ज़रूरत है तो वो आपकी ज़रूरत पे कभी आपका साथ नहीं देंगे। लेकिन डियर, इन्हें आपसे ज़रूरत होगी ना तो ये झुक भी जाएंगे, माफ़ी भी मांग लेंगे, कितना भी आप इन्हें भला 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 बुरा सुनाएंगे, फिर भी डियर ये आपकी ज़िंदगी से दूर नहीं जाएंगे। तो डियर, आप जिसके लिए भी देख रहे हैं, ये आपके फ्रेंड हो या फिर ये आपके रिलेटिव हो या फिर आपके आसपास रहते हों, तो इनका रिश्ता आपसे मतलब का है। जब तक मतलब होगा ये आपकी ज़िंदगी से जुड़े रहेंगे और जब मतलब ख़त्म हो जाएगा तो आपकी ज़िंदगी से चले जाएंगे। फिर आपको कितनी भी इनकी ज़रूरत हो ये आपका साथ नहीं देंगे, नहीं देंगे ये आपका साथ। तो डियर, ये आपको छोड़ेंगे भी नहीं। जैसे आप सोचें कि आप इनसे रिश्ता ख़त्म कर लें तो ये आपको छोड़ेंगे भी नहीं। ऐसे मतलब करते भी रहेंगे, बात भी करते रहेंगे, ठीक है माफ़ कर दो, इतने सालों का रिश्ता है, क्यों ख़त्म कर रहे हो। जब इन्हें ज़रूरत नज़र आएगी डियर, ये आपकी ज़िंदगी में आएंगे, इनसे आपका रिश्ता रहेगा। लेकिन अगर आप समझदारी से निभाएंगे अपने रिश्ते को तो ये आपसे ज़्यादा मतलब नहीं निकाल पाएंगे। डियर, ये आपकी ज़िंदगी में सिर्फ मतलब से जुड़े हुए हैं। अगर आप इनका मतलब पूरा नहीं करेंगे तो ये खुद ब खुद अपने आप आपकी ज़िंदगी से दूर चले जाएंगे। कुछ लोग ऐसे हैं जो ऐसे पार्टनर के साथ रिश्ते में हैं, आपको लगता है कि ये मेरे मतलब आप बहुत स्टेबल होंगे, ये मेरे पैसों पे भी जी रहे हैं, हर तरह से अपनी मदद भी ले रहे हैं, सब कुछ बहुत पॉजिटिव चल रहा है, किसी तरह से ये आपका सपोर्ट नहीं करते बल्कि आप ही इनका सपोर्ट करते हैं, लेकिन फिर भी ये आपको आप मोहताज समझते हैं, फिर भी ये आपको बराबर वाला रिश्ता नहीं देते हैं। ये जैसे सोचते हैं कि आपको इनकी ज़रूरत है, इनको आपको ज़रूरत नहीं है। इन्हें ऐसा लगता है कि आप इनके मोहताज हैं, ये आपके मोहताज नहीं है। आपके जैसे तो इनकी ज़िंदगी में लोग पड़े रहते हैं, आपके जैसे लोग ज़िंदगी में इनके आते जाते रहते हैं। तो डियर, आप ऐसे हैं कि आप इनके लिए ही रोते हैं, तो आप खुद को स्ट्रॉन्ग बनाइए। क्या होगा ज़्यादा से ज़्यादा, थोड़े दिन आप रोएंगे, एक महीने रोएंगे, आपका नुकसान होगा, लेकिन ऐसा धीमे जहर से, जो कहते हैं ना धीरे धीरे मारता है, अंदर से आत्मा को मार देता है और रोने भी नहीं देता किसी के सामने। तो डियर ऐसे जहर से तो आप दूर हो जाएंगे ना, जो कभी आपके काम पे काम आता ही नहीं है, जो कभी आपकी फीलिंग को समझते ही नहीं है। ये मेल हो फीमेल हो, जो सिर्फ और सिर्फ मतलब से आपकी ज़िंदगी में आते हो। अगर इन्हें मतलब होता है तो बहुत ज़्यादा अच्छी बातें कर लेते हैं जो आपको पसंद है, जैसी बातें आपको प्रभावित करती हैं ये वैसी बातें कर लेते हैं। लेकिन जब मतलब पूरा हो जाता है तो ये आपको स्वार्थी कह देते हैं, आपको ही स्वार्थी कह देते हैं। तो डियर ऐसे रिश्ते कैसे आप निभा सकते हैं? कुछ ऐसी फीलिंग्स हैं इनकी, ये पूरी ज़िंदगी आपके साथ रहना चाहते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ मतलब से। और ये भी दिखाना चाहते हैं कि मुझे मतलब नहीं है, मैं तो सिर्फ तुम्हारी खुशी के लिए, तुम्हारे प्यार के लिए तुमसे दूर हो रहा हूँ, क्योंकि तुम्हें पसंद नहीं है ना। ये हर तरह से आपके ऊपर इल्ज़ाम लगाना चाहते हैं और आपको ही सुनाना चाहते हैं और ये आपको गलत साबित करना चाहते हैं। कभी भी आपकी ज़िंदगी से जाएंगे, आज जाएं या फिर आने वाले कई साल बाद जाएं, ये जब भी आपकी ज़िंदगी से जाएंगे तो अपनी गलती पे अफसोस करके नहीं जाएंगे, अपनी गलती के लिए माफ़ी मांग के नहीं जाएंगे। अगर आप इन्हें अपनी ज़िंदगी से दूर करेंगे तो भी ये डियर आपको गलत साबित करके जाएंगे। ये आपको गलत कहेंगे भी, गलत लोगों से बताएंगे भी और आपको गलत ही बोलते रहेंगे। तो डियर कभी आप इनसे उम्मीद मत करना कि ये आपको सही बोलेंगे। अगर ये आपके पार्टनर भी हैं जिनसे आपकी शादी हो चुकी है, तो कभी भी आप ये उम्मीद मत करना कि इन्हें अपनी गलती का एहसास होगा, ये सुधर जाएंगे, ये आपको सही साबित करेंगे। ये आपको गलत कहते थे, गलत कहेंगे और हमेशा गलत कहते रहेंगे। हो सकता है कि अभी आप इनसे दूर हो रहे हो, रिश्ते ख़त्म कर रहे हो, तो भी डियर आप इन पे भरोसा नहीं कर सकते हैं। अगर ये आपसे सोच रहे होंगे कि सब कुछ ठीक कर लेते हैं, तो ये आप समझ लीजिए कि लोगों की वजह से, समाज की वजह से ये आपसे रिश्ते ठीक कर रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि इन्हें अफसोस है, ये पछता रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। इन्हें अपनी गलती का कभी पछतावा नहीं होता है। इसलिए डियर इनकी ज़िंदगी में कभी कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये हर किसी से मतलब निकालते हैं। आपको लगता है कि ईश्वर इन्हें एहसास क्यों नहीं कराते, इन्हें ईश्वर एहसास कराते हैं, लेकिन ये थोड़ा बताते कम हैं, ये अच्छा अच्छा ही बताते हैं। तो डियर आप समझदारी रखिए, ऐसे इंसान के साथ रिश्ते में आगे बढ़ने से अच्छा है कि थोड़ा आप अकेले रहने की कोशिश करिए, तो आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहेंगे और हमेशा खुश रहेंगे। आप अपना ख्याल रखिए और अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल मत सोचिए, सोचने का काम उनका है, उनको करने दीजिए। आप तो सिर्फ मेडिटेशन करिए और पॉजिटिव रहिए और अपना ख्याल ज़रूर रखिए। अगर डियर आप इस चैनल पर नए हैं, आपका दिल कहता है, आपकी आत्मा कहती है, तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। आपको प्रेम से राधे राधे।
जय श्री राधे कृष्णा। ऑप्शन नंबर फोर, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव ट्रिपल टू में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो। डियर, आपकी फैमिली में हमेशा सब कुछ बहुत अच्छा होगा, क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि आप थोड़े से परेशान हैं, फैमिली को लेकर परेशान होंगे। हो सकता है कोई बीमार हो, कोई ऐसी बात हो जिससे आप टेंशन में होंगे। तो डियर, आप टेंशन मत लीजिए, सब कुछ आपकी लाइफ में बहुत अच्छा होगा। जिनके बारे में सोच करके आप ये रीडिंग देख रहे हैं, उनके बारे में बताने से पहले हम आपको बता देते हैं आपका बर्थ मंथ। आपका बर्थ मंथ हो सकता है नवंबर, मई, मार्च, जनवरी, दिसंबर, जुलाई, अप्रैल। डियर, ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है। अब हम आपको बता देते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ। आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी महीने की एक तारीख, चार तारीख, आठ तारीख, सात तारीख, नौ तारीख, पंद्रह तारीख, अट्ठाईस तारीख, इकतीस तारीख, इक्कीस तारीख, पंद्रह तारीख, सोलह तारीख, उनतीस तारीख, चौबीस तारीख, सात तारीख। डियर, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। इसमें बहुत स्ट्रॉन्ग साइन जो है वो है fire sign, earth sign. Dear, अब हम आपको बता देते हैं आपके नेम का इनिशियल। आपके नेम का इनिशियल हो सकता है G U T R F O I C V B D M Z Y L K J. ये आपके नेम का इनिशियल हो सकता है। डियर, आपको पॉजिटिव रहना है। जिनके बारे में सोच करके आप ये रीडिंग देख रहे हैं, ये आपके सक्सेस का इंतज़ार कर रहे हैं। हो सकता है कि आप किसी जॉब की तैयारी कर रहे हो, हो सकता है कि आप कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो, आपने कोई ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट किया हो, या फिर हो सकता है कि किसी तरह का आप केस लड़ रहे हो। तो डियर, ये उसका इंतज़ार कर रहे हैं। ये आपकी सक्सेस से बहुत खुश होंगे। हो सकता है कि आपकी ज़िंदगी में कोई बुरा टाइम चल रहा हो, तो ये उसके बारे में सोच रहे हैं कि वो टाइम कब ख़त्म होगा, कब ज़िंदगी में सब कुछ बहुत अच्छा होगा। तो इन्हें बहुत टेंशन होती है जब आपकी लाइफ में कोई टेंशन होती है। हो सकता है ये आपके फैमिली के लोग हों जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हो, या फिर ये आपके फ्रेंड हो। डियर, ये आपकी खुशियों से बहुत खुश रहते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि आपकी ज़िंदगी में कोई टेंशन ना हो। ये आपको हमेशा खुश देखना चाहते हैं और आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ भरना चाहते हैं। ये हो सकता है कि आपके बुरे टाइम में आपके साथ ना होते हों, ऐसा होता है ना कि जैसे कोई इंसान साथ नहीं होता, लेकिन ये आत्मिक रूप से इनका दिल, इनका मन, इनका दिमाग हर वक्त हर कदम पे आपके साथ रहता है। जैसे ईश्वर हमें दिखते नहीं हैं लेकिन हर कदम पे हमारे साथ होते हैं ना डियर, इसी तरह से इनकी ब्लेसिंग, इनकी दुआएं इन, आपके हर एक कदम पे आपके साथ रहता है। ये हमेशा आपके साथ रहते हैं। ये आपको बहुत सक्सेस देखना चाहते हैं और ज़िंदगी में जितनी भी तकलीफ़ें आपकी ज़िंदगी में आई हैं वो सारी तकलीफ़ें ख़त्म करना चाहते हैं, ख़त्म करना चाहते हैं, आपके लिए बहुत पॉजिटिव करना चाहते हैं। ये आपको ढेर सारी सक्सेस देना चाहते हैं। हो सकता है कि किसी चीज़ से आप डीमोटिवेट हो जाते हो तो ये आपको बहुत मोटिवेट करते हो। ये आपसे बोलते हो कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता जैसा तुम सोच रहे हो, सब कुछ बहुत अच्छा होगा। ये आपको सक्सेस करने के लिए हो सकता है कि कभी-कभी आपको बहुत सुना भी देते हो, बहुत कुछ बोल भी देते हो। हो सकता है कि आप इनसे बात करना चाहते हो, ज़्यादा टाइम आप अपने करियर को ना देते हो तो डियर ये खुद ही आपसे बात ना करते हो। तो डियर ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव इंसान है। ये हो सकता है कि आपसे एज में काफ़ी बड़े हों, एज डिफरेंट हो, ये आपके पार्टनर हो। हो सकता है कि ये जब आपकी ज़िंदगी में आए हों तो आपके सोचने का, आपके देखने का, आपके बात करने का नज़रिया ही बदल गया हो। इनके आने से आपकी ज़िंदगी में प्यार आ गया हो। जैसे एक होता है कि कोई समझता नहीं है, किसी से अपनी बातें शेयर नहीं कर सकते, आपको बचपन से ही कोई प्रेम देने वाला ना रहा हो। जैसे कोई पार्टनर तो होता है ज़िंदगी में, पर प्रेम की कमी रहती है। ऐसा लगता है कि ये इंसान समझता नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि कोई एक ऐसा साथी हो, जी एफ बी एफ इस टाइप का नहीं, कोई फ्रेंड भी होता है, अगर वो समझता है, बहुत प्रेम देता है, केयरिंग नेचर होता है, तो डियर उससे भी बहुत ज़्यादा अटैचमेंट, बहुत लगाव हो जाता है। तो ये इस टाइप के भी आपकी ज़िंदगी में हो सकते हैं। तो ये आपसे बहुत प्रेम करते हैं। इनके आने से आपकी ज़िंदगी में जैसे एक खुशियाँ आ गई हों, आपको लगा कि सब कुछ इसमें मिल गया है। हो सकता है कि आपकी शादी भी हो गई हो, आपके बच्चे भी हों, उसके बाद भी आपकी ज़िंदगी में एक अधूरापन, एक खालीपन रहा हो। तो इनके आने के बाद आपकी ज़िंदगी में बहुत अच्छा लगा, बहुत कुछ पॉजिटिव हुआ। आपको लगा कि जो प्रेम मुझे कभी किसी से नहीं मिला, मुझे मेरी फैमिली से भी नहीं मिला, वो प्रेम मुझे इस इंसान से मिला है। इस इंसान से लड़ाई झगड़े तो होते हैं, रूठ करके बात नहीं करते, लेकिन फिर भी इसके एक मैसेज का इंतज़ार करते हैं। डियर ये भी आपसे बहुत प्रेम करते हैं। आपके दिल में कभी-कभी सवाल आता है कि ये इंसान मुझसे प्यार करता है कि नहीं करता है, ये मेल हो फीमेल हो, क्या ये मेरी ज़िंदगी के साथ खेल तो नहीं रहा है, टाइम पास तो नहीं कर रहा है। डियर इन्हें टाइम पास करने के लिए टाइम ही नहीं है, आप ये समझ लीजिए। ये हर किसी से बात तो करते हैं, लेकिन जो सुकून, जो बातें इन्हें भी आपसे मिलती हैं ना, वो किसी और से नहीं मिलती हैं। आत्मिक रूप वाला सुकून इन्हें आपसे ही मिलता है। डियर, ये हमेशा आपके साथ रहना चाहते हैं और कभी भी आपकी ज़िंदगी में कोई तकलीफ़ आएगी तो ये हमेशा आपके साथ रहेंगे। जहाँ पे हर कोई आपका साथ छोड़ देगा वहाँ पे ये आपका साथ देंगे। डियर, ये आपसे खुद भी कभी दूर नहीं होंगे, आप इन पे भरोसा कर सकते हैं। ये हो सकता है कि आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हों, आप अपनी ज़िंदगी से बहुत हारे हुए हों, तब ये आपकी ज़िंदगी में आए हों, तो ये आपको बहुत मोटिवेट करते हों, बहुत अच्छा समझाते हों, तो आपको बहुत सुकून मिलता है। आपको ऐसा लगता है कि इसकी हज़ार गलतियाँ माफ़ हैं। अगर ये हज़ार गलतियाँ भी कर दे तो वो सारी गलतियाँ माफ़ हैं, क्योंकि इसने मेरी ज़िंदगी में आकर के उस टाइम पे रंग भरे थे जिस वक्त ज़िंदगी बेरंग हो गई थी। ऐसा लगा था ज़िंदगी जीने लायक की नहीं है। आपको दोबारा ज़िंदगी दी है, खुशियों वाली ज़िंदगी दी है, तो आपको बहुत पॉजिटिव लगता है। डियर, ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव है। कोई भी आए, कितना भी भड़काए, लेकिन ये एक दिन बात नहीं करेंगे, दो दिन बात नहीं करेंगे, लेकिन ज़्यादा दिन ये आप से दूर नहीं रह सकते हैं। डियर, ये आपके लिए हमेशा पॉजिटिव सोचते हैं, ये आपका कभी भी फ़ायदा नहीं उठाने के लिए सोचते हैं और ये हमेशा आपके लिए मदद करने के लिए सोचते हैं। जितना इनसे होगा ये आपके लिए हमेशा करते रहेंगे और ये आपको बहुत सक्सेस देना चाहते हैं। ये आपकी सक्सेस से जलते नहीं हैं। जैसे कुछ लोगों की ज़िंदगी में ऐसे लोग भी होते हैं, पार्टनर होते हैं जिनकी शादी हो जाती है, साथ में होते हैं, लेकिन फिर भी अपने पार्टनर को सक्सेस देख करके उनके अंदर भी जेलेसी हो जाती है कि ये इंसान मुझसे ज़्यादा स्टेबल है। डियर, इन्हें आपकी सक्सेस से जलन कभी नहीं होती है। इन्हें बहुत खुशी होती है कि ये इंसान बहुत सक्सेस हो रहा है, ये इंसान बहुत स्टेबल हो रहा है, इसे किसी की ज़रूरत नहीं है, ये जो भी चाहे वो सामान सब कुछ ले सकता है, अपनी ख्वाहिशें पूरी कर सकता है। ये आपको इस लेवल तक सक्सेस करना चाहते हैं और ये हमेशा आपको पॉजिटिव देखना चाहते हैं, नेगेटिव नहीं कि आप पॉजिटिव हैं, हमेशा आपको पॉजिटिव देखना चाहते हैं। डियर, आप ये समझ लीजिए, ये इंसान आपसे लड़ करके भी आपकी सक्सेस से कभी जेलेसी नहीं रखेगा और ये कभी नहीं बोलेंगे कि मेरे वजह से ये सब है, मैंने ये सब किया तुम्हारी ज़िंदगी में। डियर, ये कभी आपको ट्रोल नहीं करेंगे। जैसे कुछ लोग होते हैं ना, कभी मदद कर देते तो बहुत सुनाते हैं, तो ये कभी ट्रोल नहीं करेंगे, ये कभी सुनाएंगे नहीं, अपने एहसान आपको गिनाएंगे नहीं। ये बहुत पॉजिटिव इंसान है और ये हमेशा आपके लिए पॉजिटिव ही करते रहेंगे। आप इन पर भरोसा कर सकते हैं। हो सकता है कि अभी हाल फिलहाल में आपने इनको थोड़ा इग्नोर करना शुरू कर दिया हो, थोड़ी आप इनसे बात ना कर रहे हो, तो ये आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, आपसे कहना चाहते हैं रूठ जाओ लेकिन बात करना मत बंद करो। ये आपसे थोड़ी सी जगह चाहते हैं पूरी ज़िंदगी के लिए कि ये आपके साथ रह सकें, ये आपसे बात कर सकें। आप इनसे ज़्यादा बात ना करना चाहते हो कोई बात नहीं, लेकिन ये आपसे कनेक्शन कभी ख़त्म नहीं करना चाहते हैं, ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव फील करते हैं। डियर, इनके आने से आपकी ज़िंदगी में भी बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई हैं और इनकी ज़िंदगी में भी बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई हैं। तो डियर, ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव फील करते हैं और हमेशा आपके पॉजिटिव ही बताना चाहते हैं। और ये आपसे कहना चाहते हैं, कुछ बातें हैं जो मुझे बतानी नहीं आती हैं, मुझे ज़्यादा प्यार दिखाना नहीं आता, ज़्यादा जताना नहीं आता कि मेरी ज़िंदगी में कैसा क्या है, लेकिन तुम समझ जाया करो, तुमसे प्यार बहुत है। तो डियर, ये आपसे प्यार बहुत करते हैं, तो आप समझने की भी कोशिश किया करें, थोड़ा इनके शब्दों पे कम ध्यान दे करके इनकी आत्मिक रूप वाले प्यार पे ज़्यादा ध्यान दिया करें कि ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव सोचते हैं। तो डियर, हमेशा आप भी अपने लिए पॉजिटिव सोचा करें और अपना ध्यान ज़रूर रखा करें। अगर आप खुद से प्यार करेंगे तो भी आप अपनी ज़िंदगी में सब कुछ बहुत अच्छा कर सकते हैं। तो प्लीज़ अपने लिए भी ज़रूर सोचना और ध्यान रखना। आप अपना ख्याल रखना और अपने अपनों का ख्याल रखना। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल मत सोचना। सोचने का काम लोगों का है, लोगों को करने देना। आप तो सिर्फ मेडिटेशन करना और पॉजिटिव रहना। अगर डियर आप इस चैनल पर नए हैं, आपका दिल कहता है, आपकी आत्मा कहती है, तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। आपको प्रेम से राधे राधे, जय श्री राधे कृष्णा। अपना ख्याल रखना और पॉजिटिव रहना। जय श्री राधे कृष्णा। ऑप्शन नंबर फाइव, कैसे आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love222 में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो। डियर, पहले हम आपको बता देते हैं आपका बर्थ मंथ। आपका बर्थ मंथ हो सकता है अगस्त, अक्टूबर, जुलाई, जून, सितंबर, मार्च, दिसंबर। डियर, ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है। अब हम आपको बता देते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ। आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी महीने की बाईस तारीख, पाँच तारीख, बीस तारीख, तीस तारीख, पच्चीस तारीख, दस तारीख, सात तारीख, छः तारीख, तीन तारीख, एक तारीख, तेरह तारीख, सत्ताईस तारीख, अट्ठारह तारीख, पच्चीस तारीख। डियर, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। अब हम आपको बता देते हैं आपके नेम का इनिशियल। आपके नेम का इनिशियल हो सकता है J, D, Z, A, E, K, H, O, T, M, I, N, U, V, S, O, Y. ये आपके नेम का इनिशियल हो सकता है। डियर, इसमें बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है, earth sign, air sign, water sign, जिनके बारे में सोच करके आप ये रीडिंग देख रहे हैं।
ये काफ़ी स्पिरिचुअल पर्सन हो सकते हैं, ये बहुत पॉजिटिव होंगे, आपको भी हमेशा मोटिवेट करते होंगे पॉजिटिव रहने के लिए, अपने करियर में ध्यान देने के लिए, मेडिटेशन करने के लिए, कुछ पॉजिटिव ज़िंदगी में करते रहने के लिए ये खुद भी आपको मोटिवेट करते होंगे। ये बहुत पॉजिटिव इंसान है। डियर, इन्हें मतलब नहीं है आपसे कि आप इन्हें कितना टाइम दे रहे हैं, लेकिन इन्हें ऐसा लगता है कि ये आपसे बहुत प्यार करते हैं। हो सकता है कि आप इनसे ज़्यादा बात ना करते हों, आपको लगता हो कि ये इंसान मेरी ज़िंदगी के लिए नहीं बना है, शायद मुझे कभी इसे छोड़ना पड़ जाए, शायद मेरी ज़िंदगी में कुछ चेंजेस हों जिससे मुझे इससे दूर जाना पड़ जाए, मेरी फैमिली की वजह से या फिर किसी वजह से आपको लगता है कि कभी इनसे दूर ना होना पड़ जाए। हो सकता है कि आपकी ज़िंदगी में हमेशा ऐसा हुआ हो कि आपको जिससे बहुत ज़्यादा प्यार हुआ हो, जिससे आप बहुत ज़्यादा प्यार करने लगे हो, जिससे आपको बहुत अच्छा फील होने लगा हो बात करके, वो इंसान आपसे दूर हो जाता हो, तो आपको लगता है कि कहीं ये आपसे दूर ना हो जाए, कहीं इन्हें किस्मत आपसे दूर ना कर दे। डियर, अगर ये आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिव तरह से आए हैं तो ये आपकी ज़िंदगी से दूर नहीं होंगे, ये आपके भाग्य में लिखे हैं। लेकिन अगर आप इनसे स्पिरिचुअलिटी छोड़ करके ज़िंदगी में और सारी बातें करते हैं, आप अगर स्पिरिचुअल रहते हैं, मेडिटेशन करते हैं, अगर इनके आने से आपकी स्पिरिचुअल जर्नी आगे बढ़ती है, आपके मतलब ज़िंदगी में आध्यात्मिक जो यात्रा है वो आगे बढ़ती है, थम सी नहीं जाती है, तो डियर ये आपकी ज़िंदगी में बने रहेंगे। ये आपकी किस्मत में भाग्य से आए हैं, आपकी किस्मत में लिखे हुए हैं, आपकी स्पिरिचुअल जर्नी को कंप्लीट कराने के लिए आपके साथ ज़िंदगी भर आपका साथ देना चाहते हैं। लेकिन डियर, अगर आप इनसे स्पिरिचुअलिटी छोड़ करके ज़िंदगी में सिर्फ खाना पकाना, रहना, घूमना फिरना, सिर्फ यही वाले रिश्ते सोचते हैं, तो डियर ये आपसे दूर हो सकते हैं। लेकिन अगर आप इनको ज़िंदगी भर रखना चाहते हैं साथ, तो मेडिटेशन करना कभी मत छोड़ना, क्योंकि ये आपकी स्पिरिचुअल जर्नी कंप्लीट कराने आए हैं। अगर ये अपने रास्ते से भटक गए, आप अपने रास्ते से भटक गए, तो ये आपसे दूर हो सकते हैं। ये बहुत पॉजिटिव इंसान है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इंसान है और ये आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ बदलने आए हैं। ये बहुत कुछ पॉजिटिव बदलने आए हैं, क्योंकि जब हम पॉजिटिव सोचते हैं, पॉजिटिव करते हैं, पॉजिटिव रास्तों पे चलते हैं, तो हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे पॉजिटिव लोग ही आने लगते हैं जो हमारी ज़िंदगी में बहुत कुछ पॉजिटिव करने आते हैं। तो डियर, उनमें से ही ये एक ऐसे इंसान हैं जो आपकी ज़िंदगी में ईश्वर की तरफ से भेजे गए हैं।
जिन्हें आपसे कोई मतलब नहीं है, आपकी कभी कोई बदनामी नहीं करेंगे। आप इन पे भरोसा कर सकते हैं, ये कभी भी आपको धोखा नहीं देंगे। अगर ये आपकी ज़िंदगी से दूर भी होंगे तो ये पॉजिटिव तरह से, शांति तरह से ये आपसे दूर हो जाएंगे। ऐसा नहीं कि ये आपको ब्लैकमेल करे, बहुत कुछ नौटंकी करे, बहुत कुछ बोले, ऐसा कुछ नहीं करेंगे। डियर, ये आपकी मजबूरी को समझेंगे। ये बहुत समझदार इंसान है, ये धोखेबाज, बेवफा, इस टाइप की बहुत सारी बातें नहीं बोलेंगे। ये आपके साथ बहुत पॉजिटिव रिश्ता निभाएंगे और अगर आप इनसे प्यार से कोई बात कहेंगे तो ये उस बात को समझेंगे ज़रूर। डियर, ये आपसे प्यार बहुत करते हैं, ये आपको बहुत पसंद करते हैं और इन्हें एक बात बहुत अच्छे से समझ में आती है कि आप इनसे उतना प्यार नहीं करते। हो सकता है कि आप ज़िंदगी में बहुत धोखे खा चुके हों, बहुत लोग आपके साथ टाइम पास कर चुके हों। आपको लगता है जिससे मुझे प्यार हो जाता है, जिसकी मुझे आदत हो जाती है, वो इंसान मुझे धोखा दे देता है, वो इंसान मुझसे दूर हो जाता है। तो आपको लगता है कि अब मुझे किसी से इस तरह से जुड़ना ही नहीं है कि कल को वो छोड़ कर के जाए तो ज़िंदगी में फिर रोना बचे। आपको ऐसा लगता है कि मुझे उस तरह से जुड़ना ही नहीं है। बात कर रहे हो ठीक है, आए हो ठीक है, सब कुछ बहुत अच्छा है, अगर कल तुम छोड़ करके भी चले जाओ तो मुझे तकलीफ़ ना हो। लेकिन डियर, ये आपको छोड़ करके नहीं जाएंगे। ये आपकी ज़िंदगी में ईश्वर की तरफ से भेजे गए हैं। जब तक इनका काम ख़त्म नहीं होता तब तक ये आपको धोखा नहीं देंगे, आपको छोड़ कर नहीं जाएंगे। आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं। आपकी ज़िंदगी में जितने लोग आए हैं, जितने लोग आपकी ज़िंदगी से चले गए हैं, तो उनके साथ रह करके आप अपना रास्ता भटक सकते थे। इसलिए डियर, उन्हें ईश्वर ने आपकी ज़िंदगी से दूर किया है ताकि आप उनसे दूर हों, उनसे कुछ सबक सीखें और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें। सिर्फ उनके साथ ही वो जो सपने देख रहे थे सिर्फ उस तक ही सीमित ना रह जाएं। इसलिए डियर, ईश्वर ने उन्हें आपसे दूर किया है। जब कोई चीज़ हमारे लिए अच्छी नहीं होती ना, तो बचपन में जो हमसे बड़े लोग होते हैं वो लोग उस चीज़ तक हमें जाने नहीं देते हैं। इसी तरह से जो चीज़ अभी हमारे लिए ठीक नहीं होती है उसे ईश्वर हमसे दूर कर देते हैं और हमें लगता है कि वो इंसान धोखा देकर चला गया। जैसे ज़िंदगी में जो आया है, दुनिया में जो जन्म लेकर के आया, उसे एक दिन मरना ही होता है, उसे एक दिन जाना ही होता है। लेकिन बिना बहाने के कोई नहीं जाता। लोग कहते हैं एक्सीडेंट हो गया था, चले गए। उन्हें ये बीमारी हो गई थी, वो चले गए। उन्हें ऐसा हो गया था, इस वजह से चले गए। ऐसा तो था नहीं कि कोरोना में पूरी दुनिया ही ख़त्म हो गई है, पर जिसका टाइम आ गया था वही गया, वरना कोरोना में बहुत सारे लोग बच भी गए हैं। तो डियर, बिना बहाने के कोई नहीं जाता। तो इसी तरह से बिना मजबूरी, बिना धोखे के, बिना बेवफा के किसी से साथ नहीं छूटता।
तो इसीलिए ये आपकी ज़िंदगी से दूर हुए हैं। एक बहाना था, एक सबक सीखना था आपको, वो आपने सीखा है। आपको ये सोचना है कि आप ईश्वर का काम करने आए हैं, आप अपनी इस जर्नी को कंप्लीट करने आए हैं। तो अगर आप अपनी स्पिरिचुअल जर्नी से भटक जाएंगे तो फिर आपको कई जन्म फिर से लेने पड़ेंगे और ईश्वर आपको इस जन्म में ही मोक्ष देना चाहते हैं, आपकी जो ज़िंदगी है उसे कंप्लीट करना चाहते हैं, ताकि आपको ये आना जाना बार बार ना करना पड़े। तो डियर, इसलिए आपकी ज़िंदगी में इतनी सारी तकलीफ़ें आती हैं, जो आपके कर्मा है उनका भुगतान आपको बहुत जल्दी जल्दी करना पड़ता है। ये सारे चुनाव हम लोग खुद करते हैं कि हमें जल्दी से अपने कर्मों का भुगतान हो जाए और हमें फिर से इन कर्मों के चक्कर में ना पड़ना पड़े। तो डियर, इसी तरह से आप भी हैं, आपकी ज़िंदगी में ये जो तकलीफ़ें आती हैं, जो धोखेबाज लोग आते हैं, इनका कुछ कर्मा है जिसका आपको भुगतान जल्दी जल्दी करना है और अपनी स्पिरिचुअल जर्नी को कंप्लीट करना है। तो डियर, ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, ये आपकी स्पिरिचुअल जर्नी में आपका सपोर्ट करने आए हैं, ये आपको बहुत पॉजिटिव फील कराएंगे, आपको बहुत अच्छा मिले लगेगा, बहुत सुकून मिलेगा आपको। तो डियर, आप इनसे ज़्यादा मतलब आपको लगे कि दिल नहीं लगाना है तो आप ना लगाइए, लेकिन आप इन पे भरोसा कर सकते हैं। ये ईश्वर की तरफ से भेजे गए हैं, ये आपका साथ देंगे, ये आपके साथ धोखेबाजी नहीं करेंगे, आपको ब्लैकमेल नहीं करेंगे। लेकिन समझदारी तो अपने हाथ में है ना, क्योंकि जो कार्मिक लोग भी होते हैं ना, वो भी दिल तक आकर के फिर दिल को तोड़ कर जाते हैं। तो डियर, इनकी जो भी एनर्जी है ये बहुत पॉजिटिव एनर्जी है, बहुत पॉजिटिव इंसान है। ये आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ पॉजिटिव बदलाव करने आए हैं। हो सकता है कि बहुत सारे इशू हों आपकी लाइफ में, तो इस वजह से आप इनसे अपनी बातें भी शेयर ना करते हो, लेकिन ये आपकी ज़िंदगी में सब कुछ बदलने आए हैं, बहुत ज़्यादा मोटिवेट करने आए हैं। हो सकता है कि आपको ज़िंदगी अच्छी ना लगती हो, आप बहुत परेशान हो गए हो, टेंशन भरी ज़िंदगी हो, तो डियर ये आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ लेने, खुशियाँ लेकर आए हैं, ताकि आपकी ज़िंदगी में थोड़ा अच्छा फील हो, आप अपनी स्पिरिचुअल जर्नी को फिर से स्टार्ट कर सकें। डियर, आप स्पिरिचुअल सोल हैं, बहुत पॉजिटिव सोल हैं, आप कुछ बड़ा करने आए हैं, लोगों को ज़िंदगी देने आए हैं, तो आप इस तरह से टूट नहीं सकते। आपको संभलना होगा और हमेशा आपको सोचना होगा कि आप केवल एक की वजह से ज़िंदगी अपनी बर्बाद नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी वजह से हज़ारों की ज़िंदगी बदलने वाली है। तो इसलिए आपको कुछ पॉजिटिव सोचना है, पॉजिटिव करना है, एक की वजह से अपनी ज़िंदगी को बर्बाद नहीं करना है, क्योंकि आप बहुत पॉजिटिव इंसान हैं। डियर, आपकी मदद की बहुत सारे लोगों को ज़रूरत है, तो आपको कुछ पॉजिटिव करना है, ठीक है। तो आप मेडिटेशन ज़रूर करना ताकि आपकी इंट्यूशन आपको पॉजिटिव गाइड करे, ताकि आप अपनी ज़िंदगी में पॉजिटिव कर सकें। और हमेशा अपना ख्याल ज़रूर रखना और अपने अपनों का भी ख्याल रखना और हमेशा मेडिटेशन ज़रूर करना। लोग क्या कहते हैं, लोगों की बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना। अगर डियर आप इस चैनल पर नए हैं, आपका दिल कहता, आपकी आत्मा कहती तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। आप सभी को प्रेम से राधे राधे।